दोस्तों just imagine आप फोन पे बात करते करते जा रहा और suddenly आपका फोन हो गया blast या फिर आप PUBG गेम खिल ले और आपका फोन हो गया blast सबस्क्राइब दोस्तों मैं आपको बता दूँ पहले ये वीडियो में नहीं बनाने वाला था अब फिर एक दिन मौसी ने मुझे का जब अमजा सिमेंट से बनाया होगे घर टूट सकते हैं तो फिर फोन की बैटरी ब्लास्ट जो नहीं हो सकती अब आपने ख्लिप देखी उसमें आपने देखा कि इस तरीके तो फोन ब्लास्ट होते हैं ये तो एक दम पका है लेकिन बहुती रेयर के से फोन ब्लास्ट होते हैं और कैसे आपको इन बचना है मतलब फोन ब्लास्ट से बचना है अपनी बैटरी को डेमेज होने से आपको बचाना है किस तरीके से वो मैं आपको आज कंप्लिट्ली इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो ये चीज़ों कर दोस्तों आपको ध्यान जरूर रखना होगा सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूँ कि हमारी जो भी स्मार्टफोन रहती है लगबग जो तीन चार साथ से आ रही है जो अभी भी फोन है तो उसमें बैटरी जो यूज की जाती है वो ये निथियां आयोन बैटरी यूज की जाती है जो की कापी स्मार्ट बैटरी है है जो दोस्तों और उसके साथ साथ हमारे जो smartphone है वो भी AI technology पर अभी जो आ रहे हैं साथ सब में लगबख हम लोगो AI मिलती है मतलब artificial intelligence इससे कहने का मिला मतलब यह है कि जब हमारा phone इतना intelligent हो चुका है सब अगर blast होते हैं तो कोई भी हो सकता है लेकिन बहुत रियर के इस मतलब लाक में से किसी एक जनका blast हो गया तो battery blast हो गई बरना नहीं होता आप क्यों हो जाती है वह भी मैं आपको बता दे रहा हूं वैसे तो डड़ने की बिल्कुल जर्वत नहीं है मैंने बता दिया कि काफी अच्छी smart batteries smart AI based हमारे phones रहते हैं जो कि हमारे फेस वगर को detect कर पाते हैं कैमरे इतने अच्छे हैं हमारी performance को पूरा manage करके रखते हैं फोन की तो फिर blast battery को कैसे होने देंगे अब देखी दोस्तो होता क्या है basically हम लोग क्या करते है फोन को राद बर चार्ज करते हैं तो हमारी फोन उसमें power लेना बंद कर देती है मतलब अगर 100% जब charge हो जाए तो हमारी battery और हमारे फोन में इतनी power है इतने वो समझदार है कि उसके बाद वो लोग charge लेना शुरू खत या जो दो तीन साल पहले के भी phones है तो कोई भी problem नहीं होगी आप रात पर लगा सकते हो अब phone plus क्यों हो सकता है अब कभी आप मान लीजी कि pubsi game खेल रहे हो और आपका phone overheat हो रहा है उपर से आपने charging में लगा के phone को खेल रहे हो तो इस time पर आपका phone का battery overheat होगा और दोस्तो इसमें एक layer रहती है membrane के नाम से जिसको जाना जाता है battery में एक layer रहती है जिसको बोलते है membrane अगर वो किसी भी तरीके से damage हुआ तो आपकी phone की battery blast हो जाएगी उसी के साथ आपका phone भी blast हो जाएगा तो इससे आपको बचना है कभी भी अगर आपका phone overheat होता है तो आप उसको charging स यहां पर भी blast होने के chances है अधिकी होता कैया है कि processor है आपका मानने लीजे कि MT67399 मिलिया टेक का मतलब एक कम्जोर प्रोसेसर है आप उसमें हाई ग्राफिक्स गेम खेलने तो फोन तो हीट होगा ही न उसके बाद आप उसमें चार्जिंग लगाए हो तो यहां से अनरजी आ रहा है यहां से जा रहा है तो continue यह जो cycle चेले ही आ रही है आप उसको current में यूज़ कर रहे हो तो ऐसे में बहुत ज़दा chances होते हैं फोन के blast होने के और दूसरी बाद अगर आप अपने फोन के duplicate charger यूज़ करते हो आपके फोन का charger गूंग या यह सब काम आप करते हो duplicate charger, duplicate cable तो सबके जो vault रहते हैं वो अलग रहते हैं charger के तो दोस्तों यहां पर भी आपको दिक्कत आ सकती है आप कभी भी duplicate charger यूज़ मत कीजिए duplicate cable यूज़ मत कीजिए अब अगर कर भी रहे हैं तो वैसे issue नहीं है लेकिन जब आपको phone heat होना अगर आपको कभी भी लगते हैं कि phone overheat हो रहा है तो आप तुरंद उससे दूर हो जाएं बढ़ना दोस्तों वो blast वगर हो सकता है rare case में होता है लेकिन होता है आपने ये भी देखा होगा अभी जो हमारे smart phones आते हैं उसमें हम लोग को non removable battery मिलती है कि हम लोग battery को निकाल नहीं पर है ये भी सिर्फ इसी लीड किया गया है पहले क्या उटा था कि हमने कोई भी battery अगर हमने mobile की battery खराब हुई तो फिर कोई भी हम लोग दुकान पर जाएंगी सस्ते वाली battery उठा के उसमें लगवा देंगे कम पैसे वाली तो यहाँ पर भी phone बूर जो battery होती थी वो जल्दी full जाती थी और वहाँ पर phone blast पूने के chances ज़्यादा रहते थी लेकिन अभी non removable battery के साथ ये chances और कम हो चुके हैं तो डरने वाली बिल्कुल बात नहीं है स्रिफ आपको द्यार में रखके चलने हैं तो आपका phone धीरे धीरे ठेलडा हो जाएगा और blast में कोई भी chances नहीं रहेंगे बस दोस्तों इस वीडियो में इतने ही वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक करना श्रियर करना चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सस्क्राइब कर देना इसी तरह की टेक्नोनिक से भरी न्यूस आपको स्टैनल पर मिलती रहती है